हेलो दोस्तों, आज हम एक कप बेसन से बाज़ार में महंगी मिलने वाली रेसिपी को घर पर बनाएंगे, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। तो उसके लिए मैंने एक कप ले लिया है बेसन। तो आप कटोरी से एक कटोरी मेज़रमेंट से ले सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे इलायची का पाउडर। अगर पाउडर नहीं तो इलायची को कूट कर भी इसमें डाल सकते हैं। तो बस सब कुछ नहीं करना है, इसको दोनों को हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से, ताकि इलायची अच्छे से बेसन में मिक्स हो जाए। अब हमें पानी से इसका घोल बनाकर रेडी करना है और पानी हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। जैसे कि हम कोई भी घोल बनाते हैं तो पानी हमें कभी भी एक बार में नहीं डालना चाहिए, वरना क्या होता है कि बैटर में ना लम्स पड़ जाते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से बस थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम इसका घोल बनाकर रेडी कर लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है हमें। तो ये देखिए मैं भी धीरे-धीरे करके ही पानी डाल रही हूँ, एक बार में नहीं डालना है। और इसे हम बस लगातार कंटिन्यू चलाते रहेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमारा बैटर बिल्कुल लम्स फ्री बनकर रेडी होगा। तो आप बैटर की थिकनेस देख सकते हैं। ये देखिए पीछे से मैं आपको दिखाऊंगी। आप जैसे कि इस तरीके से निशान करो ना, ये देखिए बिल्कुल आराम से बनना चाहिए, बिल्कुल लाइन हमारी बननी चाहिए। तो परफेक्ट है हमारा बैटर। तो बस बैटर तो हमारा बनकर रेडी हो गया है। तो अभी यहाँ पर हमें ज़्यादा कुछ ऐड नहीं करना, बैटर हमारा रेडी है। तो अब चलिए हम ले लेंगे एक ग्लास, ग्लास में हम सारे बैटर को डाल देंगे। तो इसी से हम बनाएंगे आगे की रेसिपी। तो बस बैटर हमारा बिल्कुल अच्छे से रेडी है। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए मैंने कढ़ाई ले ली है, गैस को ऑन कर दिया है, तेल डाल देंगे। आपको मतलब जितना भी जैसे मतलब जितना बनाना है ना उस हिसाब से तेल डालें। तो इस तरीके से ग्रेटर होता है ना, आप उससे बना सकते हैं, छोटा हो बड़ा हो जो भी। और जिस तरीके से हम घिसते हैं ना वो नहीं, उल्टा साइड लेना है हमें, ठीक है। तो ये देखिए गैस की फ्लेम बहुत ज़्यादा नहीं रखनी है और बेसन को हम इस तरीके से डालते रहेंगे। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से बूंदी की तरह शेप में निकलती है, बहुत ही आसानी से शेप इसके नीचे गिरती रहती है। ये देख सकते हैं आप इस तरीके से पूरे तेल में हमें साइड से पूरे में फैलाना है ताकि अच्छे से ये फ्राई हो जाए। तो बस ये देखिए जितना भी आ जाए ना उतना करना है एक बार में, और थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। तो ये वाला जो ग्रेटर है थोड़ा छोटा है, तो अगर आपके पास बड़ा है तो आप उसमें भी बना सकते हैं। तो इस तरीके से हमें फैलाना है और थोड़ा सा हमें ना मतलब एकदम से इसे हमें नहीं चलाना है, थोड़ा सा नीचे से पक जाए ना उसके बाद ही हमें इसे कलछुल से चलाना है। तो ये देखिए नीचे से हो चुका है। अब ये देखते हैं बहुत ही आसानी से ये इस तरीके से बन जाता है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता इसको फ्राई होने में। बस इस तरीके से हमें धीमी आंच पर इसे फ्राई करना है और बहुत ही करारे बनकर रेडी होते हैं। तो ये देखिए बहुत ज़्यादा कलर भी इसका हमें डार्क नहीं करना है और बहुत ही क्रंच सा ये बनकर रेडी हो गया है। तो बस इस तरीके से हमारा रेडी है। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल देंगे। अच्छे से रेडी हो चुका है ये। एक बैच हम निकाल कर रेडी कर लेंगे। अब चलिए मैं दूसरा बैच भी आपको बनाकर दिखा देती हूँ। बस इसी तरीके से हमें बनाना है। तो ये छोटा ग्रेटर है जो कि बहुत ही आसानी से सबके घर में मिल जाता है, तो आप इस तरीके से इसे बना सकते हो, नहीं तो आप छन्नी से भी बना सकते हो, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। तो इस तरीके से देखिए बहुत ही आसानी से बन जाता है। तो ऐसे मतलब कोई मशीन वगैरह हम यूज़ नहीं कर रहे कि जो कि मतलब मशीन तो सबके घर में अवेलेबल नहीं होती है और इस तरीके से ग्रेटर आसानी से मिल जाता है। तो ये देखिए, जैसा मैंने बताया था कि एकदम से आपको नहीं चलाना है, नीचे से थोड़ा सा फ्राई हो जाए ना उसके बाद ही चलाना है। तो बस ये भी हमारा बैच रेडी हो गया है। अब इसको भी हम एक प्लेट में निकाल देंगे, इसका तेल एक्स्ट्रा निकल जाएगा ना, फिर इसे निकाल लेना है। तो ये देखिए, जैसे मैंने बोला था कि अगर इस तरीके से बड़ा ग्रेटर है तो आप उसमें भी बना सकते हो। इसमें क्या है कि एक बार में बहुत ज़्यादा बन जाता है, थोड़ा बड़ा है साइज़ में। तो बस चलिए देखिए, उल्टी तरफ से बनाना है, जहाँ से हम ग्रेट करते हैं ना उस तरफ से आपको बैटर नहीं डालना है दोनों में। तो इस तरीके से देखिए बड़ा है ना, इसमें थोड़ी बड़ी बड़ी बूंदी टाइप निकलती है और ये देखिए साइड से गिरता भी नहीं, थोड़ा सपोर्ट है ना, तो बहुत ही आसानी से इसमें बन जाता है। तो अगर आपके पास ये हो तो आप इसमें ज़रूर ट्राई करें और जैसे कि दोनों हो तो दोनों में से जो भी आपके पास हो आप उसमें ज़रूर बनाएं। तो ये देखिए इस तरीके से इसमें क्या है कि थोड़ी बड़े शेप में बनती है और ये भी नीचे से थोड़ा सा हो जाएगा, फिर उसके बाद इसे हमें चलाना है और ज़्यादा टाइम नहीं लगता, ये बहुत जल्दी ये फ्राई होते जाते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से बस हमें धीरे धीरे करके इसको फ्राई कर लेना है और गैस की जो फ्लेम है बिल्कुल भी हाई नहीं करनी है, वरना क्या कलर इसका बहुत ज़्यादा डार्क हो जाएगा, हमें वो चीज़ नहीं करनी। तो बस ये भी हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो इसको भी हम निकाल लेंगे प्लेट में। तो ये देखिए सारे निकाल लिए हैं, बहुत ही क्रंची और करारे बने हैं ये। तो इस तरीके से अच्छे से इसे हम ठंडा होने देंगे, तो प्रॉपर अच्छे से ठंडा हो जाएगा ना, उसके बाद ही हम इसकी रेसिपी बनानी है। तो चलिए इसको हम जार में डाल देंगे। तो अच्छे से ठंडा होने के बाद ही हमें चीज़ों को मतलब ग्राइंड करना चाहिए। आप जो भी चीज़ें आप ग्राइंड करते हो तो ठंडा हो जाए उसके बाद ही, गरम गरम हमें कोई भी चीज़ ग्राइंड नहीं करनी चाहिए। तो इसको हमें ग्राइंड करेंगे, आप ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा इसका महीन सा पाउडर हमें नहीं बनाना है, थोड़ा सा दरदरा सा रखना है। तो ये देखिए बस बहुत ही क्रंच होता है ना, ये क्रंची से बने होते हैं हमारे, तो बहुत ज़्यादा टाइम भी मतलब इसको ग्राइंड करने में एक दो ग्राइंड में ना बहुत अच्छे से हो जाते हैं। और हमें बिल्कुल भी इसका महीन सा पाउडर नहीं बनाना है, इस चीज़ का ध्यान रखना। तो ये देखिए बिल्कुल थोड़ा सा ना दरदरा सा रखना है। तो आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, बस इसी तरीके से हमें बनाकर रेडी करना है। तो मिक्सचर तो हमारा बनकर रेडी हो गया है, तो अब आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो देखिए मिक्सचर को मैंने प्लेट पे निकाल दिया है, आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर आप देख लें, इस चीज़ का ध्यान रखना। और बिल्कुल खिले खिले दाने की तरह बिल्कुल होने चाहिए, थोड़े दरदरे से, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखें तभी हमारी रेसिपी ना अच्छी बनेगी। तो बस मिक्सचर हमारा बनके अच्छे से रेडी हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसकी चाशनी बना लेते हैं। एक कप ले लेंगे हम चीनी, अगर आप कटोरी से ले रहे हैं तो एक कटोरी ले लें। तो जितना हम चीनी लेंगे उसका आधा ले लेंगे पानी। तो इस तरीके से मैंने आधा कप ले लिया है पानी। तो अगर आप एक कटोरी ले रहे हैं तो आधी कटोरी पानी ले लें। चलिए इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और चीनी पानी में घुल जाए ना, बस उतना ही करना है हमें, इसे कोई चाशनी मतलब एक तार ऐसा कुछ नहीं बनाना है, बस चीनी को हमें इसमें घोल लेना है, बस इतना ही करना है। और चीनी घुलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगती है। तो ये देखिए इस तरीके से हम थोड़ा सा कलर डाल देंगे। ये मैंने ऑरेंज कलर डाला है, तो पूरी तरह ऑप्शनल है, आप टोटली इसे स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा कलर लाने के लिए मैंने डाल दिया है। तो ये देखिए इस तरीके से कलर यहीं पर ही हम मिक्स कर देंगे चाशनी में ही, ताकि हम इसमें जो मिक्सचर डालेंगे ना वो पूरे में मिक्स हो जाएगा।
तो ये देखिए चाशनी हमारी बिल्कुल मतलब चीनी घुल चुकी है। अब जो ये मिक्सर हमें बनाया था ना, ग्राइंड किया था, उसको इसमें हम डाल देंगे। तो बस ये देखिए अच्छे से हम धीरे धीरे करके इसको मिक्स करते रहेंगे और चाशनी जो सारी इसमें अच्छे से मिक्सचर में लिपट जानी चाहिए। ये देखिए मिक्स हो जानी चाहिए पूरे इसमें मिक्सचर में। तो बस धीरे धीरे चलाते रहेंगे ना तो ये धीरे से मतलब अच्छे से मिक्स होता जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है बहुत ज़्यादा इसको हमें ड्राई नहीं करना है, वरना आप इसको बहुत ज़्यादा इसको मतलब पका लोगे ना बहुत ही सूखा सूखा ड्राई सा हो जाएगा, तो वो नहीं करना। तो ये देखिए इस तरीके से बस धीरे धीरे करके चलाना है। थोड़ा सा इसको हमें गीला रहने देना है, जबकि ठंडा होएगा तो ये थोड़ा और इसका मतलब ये ड्राई होगा थोड़ा सा, तो इसलिए हमें इसको यहाँ पर बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करना है। तो इस तरीके से देखिए थोड़ा थोड़ा करके इसका जो चाशनी है थोड़ी सी ड्राई हो रही है और अच्छे से ये इसमें मिक्स हो जाता है। बस धीमी आंच पर इसको हम धीरे धीरे करके पकाते रहेंगे। और इस तरीके से थोड़े से हम सीड्स डाल देंगे। ये मैनल सीड्स मैंने डाले हैं। अब इसमें जो भी ड्राई फ्रूट्स वगैरह जो भी आप डालना चाहो इसमें डाल सकते हैं। तो ये देख सकते हैं आप धीरे धीरे करके इसमें ये मिक्स हो रहा है और ये देखिए अच्छे से मिक्स हो जाए, थोड़ा सा ये ड्राई हो जाएगा। बहुत ज़्यादा इसको हमें ड्राई नहीं करना है, इस चीज़ का ध्यान रखना। बस धीमी आंच पर इसे हम पकाएंगे, बहुत ज़्यादा गैस की जो फ्लेम है हाई नहीं करनी, वरना क्या होगा कि जल भी सकता है। तो बस इस चीज़ का ध्यान रखना। बस धीरे धीरे करके चलाएंगे और थोड़ी देर के लिए इसको हम ढक देंगे ताकि भाप से ना, ये देखिए भाप से ये अच्छे से इसकी भाप बनी रहेगी और ये थोड़े से ड्राई हो चुके हैं, अच्छे से इसने चाशनी को एब्जॉर्ब कर लिया है। तो बस ये मिक्सचर हमारा बिल्कुल अच्छे से बनकर रेडी हो चुका है। तो दोस्तों इससे हम बनाएंगे आज लड्डू बनाने वाले हैं, जो कि हम मार्केट से लेके आते हैं मोतीचूर के लड्डू, और ये घर पर बहुत ही मतलब आसानी से बनते हैं और खाने में बहुत टेस्टी बनते हैं। तो ये देखिए बहुत ज़्यादा हमें इसे ठंडा नहीं करना है और हल्का सा थोड़ा सा मतलब टच कर सके ना उतना ही गर्म, उससे क्या होगा ना अच्छे से इसकी बाइंडिंग हो जाती है। तो बस इसकी हम अच्छे से बाइंडिंग कर देंगे। जैसे भी आप मतलब छोटे बड़े साइज़ के बना सकते हैं। धीरे धीरे करके इसको मिक्स करोगे बहुत अच्छे से ये लड्डू के शेप में बन जाते हैं। और ये देखिए इस तरीके से पूरा लड्डू के फॉर्म में ये बाइंडिंग होने लगी है। तो ये देख सकते हैं बस धीरे धीरे करके, और जैसे कि साइज़ आप जितना भी खाना पसंद करें ना उस हिसाब से बड़ा छोटा कर सकते हैं। तो मैं ये ज़्यादा बड़े नहीं बना रही हूँ, थोड़े छोटे छोटे बना रही हूँ ताकि एक बार में एक लड्डू हम खा सकें। तो ये देखिए दोस्तों कितने आसान तरीके से बस एक कप बेसन से ही बस घर पर जब इस तरीके से हेल्दी और हाइजीन तरीके से लड्डू बन जाए तो बाहर से क्यों लाना, इस तरीके से बनाइए, बच्चों को खिलाइए। और बच्चे तो कुछ ना कुछ मीठा खाने के लिए मांगते ही रहते हैं, तो बाहर का हम ज़्यादा दे भी नहीं सकते बच्चों को, हेल्दी भी नहीं होता है और हमें पता भी नहीं होता कि कब का बना है मार्केट में जो रखे रहते मिठाई वगैरह। तो ये देखिए इस तरीके से हम अपने सामने बनाते हैं तो हमें ये भी नहीं रहता कि हाँ बच्चे कितना भी खाएंगे, कोई मतलब टेंशन नहीं रहती। तो ये देखिए हाइजीन तरीके से बना है, बच्चे बड़े सभी इसको एंजॉय कीजिए और खाने में ये बहुत ही टेस्टी होता है। तो ये देखिए प्लेट में सर्व कर लिया मैंने और ये देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारे लड्डू बनकर रेडी हुए और शेप देखिए प्रॉपर शेप आए हैं। तो मैंने ज़्यादा बहुत बड़े साइज़ के नहीं बनाए हैं ताकि देखिए आप भी ट्राई करें। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर दें। तो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।